Hello dear students, welcome to GDC. तो आज हम डिस्कस करने वाले हैं बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक के बारे में, जिसमें हम कवर करने वाले हैं GLYCOLYSIS से रिलेटेड कुछ इंपॉर्टेंट एमसीक्यूज। तो चलिए स्टार्ट कर देते हैं। तो हम बहुत सारे एमसीक्यूज को कवर करने वाले हैं, इस लेक्चर में लास्ट तक बने रहें। अगर आपने GLYCOLYSIS का वीडियो नहीं देखा है तो आप वीडियो GDC eTUTOR में अपलोड है ऑलरेडी, आप उस वीडियो को देख सकते हैं, जिससे आपके सारे जो कॉन्सेप्ट्स हैं वो क्लियर हो जाएंगे। उसके बाद आप इसको देखेंगे तो ज़्यादा अच्छे से आपको सारी चीज़ें समझ में आएंगी। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। GLYCOLYSIS PART 1 कुछ इंपॉर्टेंट एमसीक्यूज को हम कवर करेंगे। फर्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। यहाँ पर फर्स्ट क्वेश्चन में क्या लिखा हुआ है, which of the following enzyme catalyses the first step of GLYCOLYSIS, यानी कि इनमें से कौन सा एंजाइम है जो कि GLYCOLYSIS में क्या कराता है, फर्स्ट आपका जो ग्लूकोज होता है उसको कन्वर्ट कराता है ग्लूकोज 6 फॉस्फेट में, क्योंकि GLYCOLYSIS की फर्स्ट स्टेप क्या है, ग्लूकोज कन्वर्ट होता है ग्लूकोज 6 फॉस्फेट में। अब यहाँ पर थोड़ा सा कॉन्सेप्ट को समझेंगे। जो ग्लूकोज होता है और जो ग्लूकोज 6 फॉस्फेट होता है उसमें बहुत ज़्यादा डिफरेंस नहीं होता है। बस इतना याद रखना है कि ग्लूकोज में आपके जनरली 6 कार्बन होते हैं। अगर मैं क्या करूं, ग्लूकोज के सिक्स्थ कार्बन से एक फॉस्फेट ग्रुप को अटैच कर दूं तो इसी को मैं बोलूंगा ग्लूकोज 6 फॉस्फेट। यानी कि सिंपल सा है, यहां पर क्या होता है, ग्लूकोज में आपका एक फॉस्फेट ग्रुप अटैच हो जाता है, जिसमें हेल्प करता है आपका कौन सा एंजाइम, हेक्सोकाइनेज। हेक्सोकाइनेज एंजाइम क्या कराता है, ग्लूकोज में जनरली आपका जो फॉस्फेट ग्रुप होता है वो अटैच कराने में हेल्प करता है। दूसरा इंपॉर्टेंट वर्क यहां पर क्या होता है, एटीपी का कन्वर्जन होता है किसमें, एडीपी में, यानी कि एक फॉस्फेट ग्रुप वहां पर क्या होता है, यूटिलाइज हो जाता है। तो इसी को हम बोलते हैं क्या, इन्वेस्टमेंट फेज। यानी कि इन्वेस्टमेंट फेज GLYCOLYSIS का वो फेज होता है जिसमें GLYCOLYSIS को कंप्लीट कराने के लिए जो आपकी एनर्जी रिक्वायर्ड होती है उस एनर्जी फेज को हम क्या बोलते हैं, इन्वेस्टमेंट फेज बोलते हैं। तो यहाँ पर फर्स्ट जो एंजाइम वर्क करता है उसका नाम है क्या, हेक्सोकाइनेज। पाइरुवेट काइनेज यहाँ पर आपका हेल्प नहीं करता। उसके बाद फॉस्फोफ्रक्टोकाइनेज सेकंड की बात नहीं हो रही है, फॉस्फोफ्रक्टोकाइनेज 1 की बात नहीं हो रही है। तो the correct answer यहां पर क्या हो जाएगा, हेक्सोकाइनेज। तो A is the right answer. यानी कि हेक्सोकाइनेज क्या कराता है, the first step of GLYCOLYSIS is catalysed by hexokinase. The two initial phosphorylation by hexokinase and P F K require ATP. यानी कि जो आपके स्टार्टिंग के दो एंजाइम होते हैं जिनको क्या होती है, एटीपी रिक्वायर्ड होती है। फर्स्ट एटीपी कहाँ रिक्वायर्ड होती है, ग्लूकोज का जब कन्वर्जन होता है उसमें ग्लूकोज 6 फॉस्फेट में। और दूसरा इंपॉर्टेंट होता है आपका जब फ्रक्टोज कन्वर्ट होता है, फ्रक्टोज 6 फॉस्फेट कन्वर्ट होता है फ्रक्टोज वन सिक्स वाइस फॉस्फेट में। यहाँ पर क्या होता है, जो फ्रक्टोज ग्रुप होता है वहां पर ऑलरेडी एक फॉस्फेट ग्रुप लगा होता है, बट एक और फॉस्फेट ग्रुप जुड़ता है जिसको हम क्या बोलते हैं जनरली फ्रक्टोज वन सिक्स वाइस फॉस्फेट। तो यहाँ पर भी एनर्जी का क्या होता है, यूटिलाइजेशन होता है। इसीलिए इस फेज को क्या बोलते हैं, इन्वेस्टमेंट फेज बोलते हैं, जहां पर एनर्जी क्या होती है, इन्वेस्ट होती है। Next question, what is the general term used for the anaerobic degradation of glucose to obtain energy? Glycolysis दो टाइप की होती है, एक होती है एरोबिक और एक होती है एनएरोबिक। देखिए थोड़ा सा डिफरेंस को समझने की कोशिश करेंगे। GLYCOLYSIS की बात हो रही है तो एक तो जैसे मैं बोल रहा हूं क्या, एरोबिक GLYCOLYSIS, और एक जिसे मैं बोल रहा हूं anaerobic glycolysis. What is the mean of aerobic और एनएरोबिक? एरोबिक का मतलब यहां पर आपको याद रखना है सिर्फ क्या, ऑक्सीजन की बात हो रही है, यानी कि ऑक्सीजन की प्रेजेंस में जब क्या होता है, GLYCOLYSIS होता है, तो उसको हम बोलते हैं एरोबिक GLYCOLYSIS. और ऑक्सीजन की एब्सेंट में जब क्या होती है, GLYCOLYSIS होती है, तो उसको हम बोलते हैं एनएरोबिक। क्वेश्चन में क्या पूछा हुआ है, एनएरोबिक यानी कि ऑक्सीजन की एब्सेंस की बात हो रही है, तो पहले ये कॉन्सेप्ट क्लियर हो गया। अब बात आती है यहां पर कि degradation of glucose to obtain energy, यानी कि एनएरोबिक में जो ग्लूकोज कन्वर्ट होता है, तो याद रखिएगा एनएरोबिक में क्या होता है, जो ग्लूकोज होता है वो कन्वर्ट होता है किस में, लैक्टेट में। अब ये डिपेंड करता है आपका डिफरेंट डिफरेंट कंडीशन के अकॉर्डिंग कि लैक्टेट की बात हो रही है सबसे पहले कि एनएरोबिक में कन्वर्ट होता है किसमें, लैक्टेट में ग्लूकोज कन्वर्ट होता है। उसके बाद अगर एरोबिक की बात करें तो ग्लूकोज पाइरुवेट में कन्वर्ट होता है। यहां पर पूछा है कि उसको हम किस टर्म से क्या करेंगे, रिप्रेजेंट करेंगे। सबसे पहला दिया है एनाबॉलिज्म, सेकंड है ऑक्सीडेशन, थर्ड है आपका फर्मेंटेशन और लास्ट है आपका क्या, मेटाबॉलिज्म। तो यहां पर जो एक्चुअल टर्म है क्या हो रहा है, ऑब्टेन एनर्जी क्या हो रही है, ऑब्टेन हो रही है। That mean यहां पर करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा, फर्मेंटेशन। जी हाँ, इसको हम क्या बोलेंगे, फर्मेंटेशन बोलेंगे। तो the correct answer यहां पर क्या होगा, C is the correct answer. तो फर्मेंटेशन क्या है, करेक्ट आंसर है। तो देख सकते हैं यहां पर fermentation is the general term used for the degradation of glucose obtain energy in the form of ATP। यानी कि फर्मेंटेशन क्या है आपका, जनरली एक टर्म है जो कि रिप्रेजेंट करता है ग्लूकोज का डिग्रेडेशन को और एनर्जी जो आपकी क्या होती है, ऑब्टेन होती है उसको। यहाँ पर आप देख सकते हैं what is fermentation. Fermentation क्या होता है, fermentation is a biochemical process. ये क्या होती है, एक बायोकेमिकल प्रोसेस होती है that gets energy from carbohydrates and does not required oxygen.
यानी कि फर्मेंटेशन सिंपल सा बोल सकते हैं कि ऐसी प्रोसेस होती है जिसमें क्या होता है, कार्बोहाइड्रेट से क्या होता है, एनर्जी ऑब्टेन होता है विदाउट ऑक्सीजन। इसी को हम क्या बोल रहे हैं, फर्मेंटेशन बोल रहे हैं। जैसे इथेनॉल जब बनती है आपकी, आपने देखा होगा इथेनॉल जनरली किससे बनती है, फर्मेंटेशन प्रोसेस से बनती है। हाइड्रोजन जो आपकी गैस होती है fermentation process, lactic acid, carbon dioxide जो आपकी जनरली ये होते हैं, ये किससे होते हैं, आपके फर्मेंटेशन प्रोसेस से होते हैं। Next question, whenever the cell's ATP supply is depleted, which of the following enzyme activity is increased? यानी कि यहाँ पर बात हो रही है जब एटीपी का आपका क्या होता है, सप्लाई डिप्लेटेड होता है, तो उस कंडीशन में कौन सा एंजाइम है जिसकी एक्टिविटी क्या हो जाती है, इंक्रीज्ड हो जाती है। तो ऑप्शन में दिया है, फर्स्ट दिया है आपका क्या, हेक्सोकाइनेज, सेकंड है यहाँ पर पाइरुवेट काइनेज, उसके बाद है ग्लूकोकाइनेज और लास्ट है आपका क्या, फॉस्फोफ्रक्टोकाइनेज। तो यहाँ पर बात हो रही है एंजाइम की एक्टिविटी की, यानी कि जिस एंजाइम की एक्टिविटी क्या हो जाती है, इंक्रीज हो जाती है, एटीपी सप्लाई is depleted, जब डिप्लेटेड होती है उस कंडीशन में। तो यहाँ पर करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा, फॉस्फोफ्रक्टोकाइनेज 1 की बात हो रही है। जी हाँ, यानी कि जब भी आपका सेल एटीपी सप्लाई क्या होती है, डिप्लेटेड होती है, उस कंडीशन में जो फ्रक्टोकाइनेज होता है आपका फॉस्फोफ्रक्टोकाइनेज, उसकी जो एक्टिविटी होती है वो क्या हो जाती है, इंक्रीज हो जाती है। तो the correct answer यहाँ पर क्या होगा, D is the correct answer. यहाँ पर आप देख सकते हैं Explanation की अगर हम बात करें तो phosphofructokinase 1 is regulatory enzyme. ये क्या होता है, एक रेगुलेटरी एंजाइम होता है। It is the major point of regulation in glycolysis, जो कि क्या करता है आपका जनरली GLYCOLYSIS को मेंटेन करके रखता है। Its activities increase whenever the cell ATP supply is depleted. जब भी आपकी सेल की जो सप्लाई होती है वो डिप्लेटेड होती है, उस कंडीशन में इसकी जो आपका जनरली क्या होता है, एक्टिविटी होता है, वो क्या हो जाता है, इंक्रीज हो जाता है। Next question, cleavage of fructose 1,6 bisphosphates yield. देखिए यहाँ पर बात हो रही है किसकी, क्लेवेज ऑफ फॉस्फेट की बात हो रही है, यानी कि फ्रक्टोज 1,6 बाइस फॉस्फेट की बात हो रही है। ठीक है, तो यहाँ पर आप बाइस फॉस्फेट की बात हो रही है, फ्रक्टोज 1,6 बाइस फॉस्फेट। अब इसमें क्वेश्चन में ये पूछा हुआ है कि जो ये जो 1,6 बाइस फॉस्फेट होता है, फ्रक्टोज 1,6 बाइस फॉस्फेट, ये आपका जब कन्वर्ट होता है, जब इसका क्लेवेज होता है तो क्या बनता है। चलिए ऑप्शन देखते हैं। फर्स्ट दिया है 2 एल्डोज बनते हैं, या फिर टू कीटोज बनते हैं, या फिर एन एल्डोज एंड कीटोज बनते हैं, या फिर ओनली अ कीटोज। तो यहाँ पर ऑप्शन, यहाँ पर I hope आपको क्लियर हो गया होगा। अब कॉन्सेप्ट समझते हैं। देखिए फ्रक्टोज जो है जनरली ये क्या है आपकी सिक्स मेंबर्ड शुगर होती है, यानी कि इसमें सिक्स कार्बन प्रेजेंट होते हैं। जब भी ये आपका क्या होता है, ब्रेक होता है, तो तीन तीन कार्बन में ये क्या होता है, ब्रेक होता है, यानी कि तीन कार्बन का एक जो कंपाउंड होता है वो अलग हो जाता है और तीन कार्बन का एक कंपाउंड जो अलग हो जाता है, दो कंपाउंड बनते हैं। अब यहां पर एक चीज याद रखिएगा, एक में आपका एल्डिहाइड ग्रुप प्रेजेंट होता है जिसको हम बोलते हैं क्या, ग्लिसरल्डिहाइड। ग्लिसरल्डिहाइड का मतलब ही क्या होता है, यानी कि थ्री मेंबर्ड की शुगर, यानी कि तीन कार्बन की शुगर जिसमें एल्डिहाइड ग्रुप प्रेजेंट हो उसी को हम बोलते हैं ग्लिसरल्डिहाइड। एक तरफ बनता है आपका जनरली क्या, कीटोन शुगर, जिसको हम क्या बोलते हैं जनरली कीटोज शुगर, यानी कि इसमें क्या प्रेजेंट होता है, कीटोन ग्रुप प्रेजेंट होता है। तो I hope यहां पर आपको कॉन्सेप्ट समझ में आया होगा। इसमें इस प्रोसेस में क्या होते हैं, दो कंपाउंड बनते हैं, एक एल्डिहाइड कंपाउंड बनता है और एक कीटोन कंपाउंड बनता है। कीटोन को बोलते हैं डाईहाइड्रोक्सी एसीटोन फॉस्फेट, और वहीं हम एल्डिहाइड की बात करें तो इसको हम बोलते हैं जनरली क्या, ग्लिसरल्डिहाइड थ्री फॉस्फेट। तो ये दो कंपाउंड बनते हैं। तो यहाँ पर करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा, दो एल्डोज नहीं बनते हैं, दो कीटोज नहीं बनते हैं, यहाँ पर क्या बनता है, एक एल्डोज और एक कीटोज। तो the correct answer यहाँ पर क्या होगा, C is the correct answer. तो I hope इस तरीके से आपको कॉन्सेप्ट को बहुत ही इजीली क्या करना है, सॉल्व करना है, जिससे सारे डाउट्स आपके क्लियर हो जाए। एन एल्डोज और एक कीटोज, एक एल्डोज और एक कीटोज। यहां पर आप देख सकते हैं option fructose one six bisphosphate is cleaved to yield glyceraldehyde three phosphate and aldehyde and dihydroxyacetone phosphate a ketose. वही हम बात करें यहाँ पर तो देख सकते हैं आप ये क्या होता है, जो आपका ग्लिसरल्डिहाइड थ्री फॉस्फेट और जो आपका डाईहाइड्रोक्सी एसीटोन फॉस्फेट होते हैं, ये दोनों कैसे होते हैं, यहाँ पर जो प्रोसेस होती है वो कौन सी प्रोसेस होती है, रिवर्सिबल प्रोसेस होती है, यानी कि फर्दर जो प्रोसेस होती है आगे उसमें क्या होता है, कीटोन ग्रुप कभी भी पार्टिसिपेट नहीं करता। कीटोन ग्रुप को अगर पार्टिसिपेट करना होता है तो क्या होता है, कीटोन जो शुगर होती है वो कन्वर्ट होती है किसमें, ग्लूकोज के जनरली तीन कार्बन की चेन में जनरली ग्लिसरल्डिहाइड में वो क्या हो जाती है, कन्वर्ट हो जाती है। उसके बाद फर्दर प्रोसेस आगे कंटिन्यू होती है। Next question, dihydroxyacetone phosphate is rapidly and reversibly converted to. देखिए वही बात हो रही थी, अभी हमने बात की थी फ्रक्टोज वन कॉमा सिक्स वाइस फॉस्फेट की बात हो रही थी, ये कन्वर्ट हो रहा था किसमें, डी एच ए पी में, यानी कि डाईहाइड्रोक्सी एसीटोन फॉस्फेट की बात हो रही है और आपका ग्लैप में, यानी कि ग्लैप का मतलब यहाँ पर क्या हो गया, ग्लिसरल्डिहाइड थ्री फॉस्फेट की बात हो रही है। तो यहाँ पर पूछा है कि डाईहाइड्रोक्सी एसीटोन जो फॉस्फेट होता है ये रैपिडली क्या होता है, रिवर्सिबली कन्वर्ट होता है किसमें, ग्लैप में कन्वर्ट होता है, यानी कि ग्लिसरल्डिहाइड थ्री फॉस्फेट में कन्वर्ट होता है। और वो जो ग्लिसरल्डिहाइड थ्री फॉस्फेट होता है वो आगे फर्दर प्रोसेस करता है, फिर वन कॉमा थ्री में कन्वर्ट होगा, उसके बाद थ्री में, उसके बाद टू में, उसके बाद पैप यानी कि पायरुवेट बनाएगा, पायरुवेट से पहले इनॉल बनाएगा, उसके बाद पायरुवेट बनाएगा। यहाँ पर आप देख सकते हैं ग्लिसरल्डिहाइड थ्री फॉस्फेट में ये क्या होगा, कन्वर्ट होगा। तो the correct answer is A. One three तो इसके बाद बनेगा, वन थ्री के बाद ये आपका नहीं होता है। फ्रक्टोज सिक्स फॉस्फेट ये स्टार्टिंग की प्रोसेस है, इन्वेस्टमेंट फेज की बात हो रही है। तो द करेक्ट आंसर यहाँ पर क्या होगा, A is the correct answer. तो ए यहाँ पर क्या हो जाएगा, करेक्ट आंसर हो जाएगा। यहाँ पर देख सकते हैं dihydroxy acetone phosphate is rapidly and reversibly converted to glyceraldehyde three phosphate. Three phosphate में क्या होता है, कन्वर्ट होता है। डीएचएपी कन्वर्ट हो जाता है किसमें, ग्लिसरल्डिहाइड थ्री फॉस्फेट में। Next question, which substrate is used in the last step of glycolysis is, यानी कि यहाँ पर क्वेश्चन में पूछा हुआ है कौन सा सबस्ट्रेट है जो कि लास्ट स्टेप में यूज होता है GLYCOLYSIS में। तो देखिए GLYCOLYSIS में जनरली आपके टोटल टेन स्टेप्स होते हैं, ग्लूकोज से लेके पायरुवेट के बीच तक जो आपके स्टेप्स होते हैं उनकी बात करें तो अगर हम लास्ट की बात करें तो लास्ट में आपका क्या बनता है, पायरुवेट बनता है। पायरुवेट से पहले की बात हो रही है, यानी कि पायरुवेट से पहले क्या बनता है, तो पायरुवेट से पहले बनता है आपका जनरली क्या, फॉस्फो इनॉल पायरुवेट। क्या बनेगा, फॉस्फो इनॉल पायरुवेट बनेगा। यहां पर बहुत ज्यादा डिफरेंस नहीं होता है अगर हम डिटेल की बात करें तो। देखिए बेसिकली बता देता हूं सिंपल सा, एक जैसे मान लीजिए तीन कार्बन की चेन है, एक ये हो गया, एक ये हो गया, दो आपके क्या हो गए, तीन तीन कार्बन की चेन हो गई। तो पायरुवेट में और यहां पर बस बहुत ज्यादा डिफरेंस नहीं होता है, बाकी सब सेम होता है। सेकंड कार्बन पर क्या होता है, चेंज होता है। सेकंड कार्बन में क्या चेंज होता है, फॉस्फेट जो होता है जनरली फॉस्फोइनॉल जो पायरुवेट होता है उसमें क्या होता है, सेकंड कार्बन पर फॉस्फेट ग्रुप अटैच होता है, इसी को बोलते हैं फॉस्फोइनॉल पायरुवेट। फॉस्फो का मतलब फॉस्फेट ग्रुप सेकंड कार्बन पर प्रेजेंट होता है। वही हम बात करें सिर्फ पायरुवेट की, तो पायरुवेट में क्या होता है, यहां पर फॉस्फेट ग्रुप रिमूव हो जाता है और आपका कीटोन ग्रुप अटैच होता है। तो आपके पायरुवेट में, और कभी आपसे कोई पूछे फॉस्फो पायरुवेट की बात करें अगर कोई फॉस्फो इनॉल पायरुवेट की, तो उसमें बहुत ज़्यादा डिफरेंस नहीं होता है। कीटोन ग्रुप अगर मैं क्या करूं, हटा दूं और वहां पर फॉस्फेट ग्रुप अटैच कर दूं तो क्या बन जाएगा आपका फॉस्फो इनॉल पायरुवेट बन जाएगा, और वहां से अगर मैं कीटोन ग्रुप अटैच कर दूं तो बन जाएगा पायरुवेट। बहुत simple simple basic basic concept को लेके चल रहे हैं यहाँ पर। अब बात हो रही है लास्ट स्टेप की, तो लास्ट स्टेप क्या होता है आपका, ग्लिसरल्डिहाइड थ्री फॉस्फेट, जी नहीं, यानी कि ये किसकी बात हो रही है, आपके डीएचएपी और ग्लैप की बात हो रही है, वो उसके पार्ट नहीं है। वन थ्री बाइस फॉस्फेट इसके बाद बनता है, उसके बाद फॉस्फोइनॉल पायरुवेट, जी हाँ, ये आपका क्या है, सही आंसर है, यानी कि सबस्ट्रेट की बात हो रही है, लास्ट की सबस्ट्रेट की बात हो रही है, तो फॉस्फोइनॉल पायरुवेट क्या है, लास्ट सबस्ट्रेट होता है किसका, आपके पायरुवेट का। तो पायरुवेट से पहले बनता है फॉस्फोइनॉल पायरुवेट। तो द करेक्ट आंसर यहां पर क्या होगा, C is the correct answer. जी यहां पर क्या हो जाएगा, राइट आंसर हो जाएगा। तो यहां पर आप देख सकते हैं पूरा GLYCOLYSIS, पूरा GLYCOLYSIS में अगर हम बात करें तो फॉस्फो इनॉल पायरुवेट की, जो कि कन्वर्ट होता है किसमें, पायरुवेट में, पायरुवेट काइनेज एंजाइम की प्रेजेंस में। यहाँ पर दो एटीपी का फॉर्मेशन होता है। Next question, high concentration of glucose six phosphate is inhibitory to, यानी कि यहां पर सिंपल सा पूछा है कि अगर ग्लूकोज सिक्स फॉस्फेट का क्या हो जाए, कंसंट्रेशन हाई हो जाएगा, तो ये किसको इनिबिट कर देगा। देखिए GLYCOLYSIS क्या है ना, घर का बेदी लंका डाई वाला कॉन्सेप्ट है यहाँ पर। घर का बेदी लंका डाई का मतलब सिंपल सा है, यहाँ पर क्या है कि यहाँ पर अगर ग्लूकोज सिक्स फॉस्फेट का कॉन्सेंट्रेशन ज्यादा हो जाएगा तो ये क्या कर देगा, GLYCOLYSIS को ही इनिबिट कर देगा। कैसे, चलिए देख लेते हैं। फर्स्ट है हेक्सोकाइनेज को इनिबिट कर देगा, सेकंड है पाइरुवेट काइनेज को, थर्ड है आपका क्या ग्लाइकोकाइनेज, और फोर्थ है आपका क्या फॉस्फोफ्रक्टोकाइनेज वन की बात हो रही है। ये हेक्सोकाइनेज एंजाइम को क्या कर देता है, इनिबिट कर देता है। हेक्सोकाइनेज इनिबिट कब होगा, जब ग्लूकोज सिक्स फॉस्फेट का कंसंट्रेशन बहुत ज्यादा इंक्रीज हो जाएगा। उस कंडीशन में हेक्सोकाइनेज का आपका क्या हो जाएगा, इनिबिट हो जाएगा, जिससे ग्लूकोज ग्लूकोज सिक्स फॉस्फेट में कन्वर्ट नहीं होगा। तो द करेक्ट आंसर यहां पर क्या होगा, A is the correct answer. यहां पर आप देख सकते हैं hexokinase catalyse the reaction involving conversion of glucose into glucose six phosphate, जिसमें क्या होता है, hexokinase is inhibited by its product glucose six phosphate. यानी कि वो आपने सुना होगा कि अक्सर वही लोग हमें डुबाने की कोशिश किया करते हैं जिनको हमने ही तैरना सिखाया होता है। वही कॉन्सेप्ट है, यानी कि यहाँ पर सिंपल सा कि जिसको आपने खुद तैरना सिखाया ना, वही लोग आपको डुबाने की कोशिश कर रहे हैं। तो यहाँ पर क्या होता है कि जो हेक्सोकाइनेज है, जिसने क्या किया, जिसने ग्लूकोज को कन्वर्ट किया ग्लूकोज सिक्स फॉस्फेट ने, वही कह रहा है कि भैया अब आप इनिबिट हो जाओ। तो ये आपका कॉन्सेप्ट है, यहाँ पर कंपटीशन है यहाँ पर। Next question.
The product formed in the first substrate level phosphorylation in glycolysis is. Question को अगर आपने समझ लिया ना तो 90% आपका आंसर सही होगा। 99% बोल सकते हैं कि जो क्वेश्चन है अगर आपने उसको अच्छे से समझ लिया तो। अब देखो यहाँ पर क्वेश्चन पूछ रहा है कि जो प्रोडक्ट है, जो प्रोडक्ट बनता है first substrate level, first substrate level phosphorylation in glycolysis is, यानी कि यहाँ पर पूछा हुआ है फॉस्फोराइलेशन क्या होता है उसको समझते हैं। जब भी आपका एडीपी से एटीपी बनता है, यानी कि एडीपी कन्वर्ट होता है एटीपी में, यानी कि सिंपल सा है कि जब भी एटीपी का फॉर्मेशन होगा उस कंडीशन को हम बोलते हैं क्या, सबस्ट्रेट लेवल फॉस्फोराइलेशन, यानी कि एटीपी बन रहा है। तो वो कहां पर बनता है, फर्स्ट एटीपी कहां पर बनता है, बहुत सारे बच्चे कंफ्यूज हो जाते हैं। याद रखना ग्लूकोज जब ग्लूकोज सिक्स फॉस्फेट में कन्वर्ट होता है तो वहां पर एडीपी से एटीपी नहीं बनता, ये चीज याद रखनी है आपको, बल्कि एटीपी आपका एडीपी में कन्वर्ट होता है। तो ये कॉन्सेप्ट गलत हो जाएगा क्योंकि यहां पर सबस्ट्रेट लेवल फॉस्फोराइलेशन कॉन्सेप्ट नहीं लग रहा है। सबस्ट्रेट फॉस्फोराइलेशन का मतलब ही होता है एटीपी का बनना। दूसरा एक होता है फ्रक्टोज सिक्स फॉस्फेट कन्वर्ट होता है जब फ्रक्टोज वन सिक्स बाईस फॉस्फेट में, तो वहां पर भी यही होता है, एटीपी आपका कन्वर्ट होता है एडीपी में। तो ये तो हो गए इन्वेस्टमेंट फेज। अब बात आ रही है कि कहां पर बन रहा है, चलिए देखते हैं। फर्स्ट दिया है पाइरुवेट। जी हाँ, जब आपका फॉस्फो इनॉल पाइरुवेट जो होता है कन्वर्ट होता है पाइरुवेट में, उस कंडीशन में आपका क्या होता है, सबस्ट्रेट लेवल फॉस्फोराइलेशन होता है, वहां पर दो एटीपी का फॉर्मेशन होता है, लेकिन वो आपका फर्स्ट स्टेप नहीं है, इसीलिए इसको काउंट नहीं करेंगे। यहां पर पूछा है फर्स्ट स्टेप, सेकंड स्टेप की अगर बात होती तो ये आंसर हो जाता। सेकंड में दिया है थ्री फॉस्फोग्लिसरेट की बात हो रही है, तो थ्री फॉस्फोग्लिसरेट जब कन्वर्ट होता है किसमें, टू फॉस्फोग्लिसरेट में, तो वहां पर क्या होती है, एटीपी का फॉर्मेशन होता है। इसी को हम बोलते हैं सबस्ट्रेट लेवल फॉस्फोराइलेशन, यानी कि फर्स्ट टाइम आपका कहां पर देखने को मिलता है, थ्री फॉस्फोग्लिसरेट के पास। तो the correct answer यहां पर क्या हो जाएगा, B is the correct answer. तो ऑप्शन देख सकते हैं, फॉस्फोग्लिसरेट काइनेज और transferase transfers phosphoryl group from one comma three bisphosphate glycerate to ADP, यानी कि ये क्या करता है, कन्वर्ट करता है आपके फॉस्फेट ग्रुप को। नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन में पूछा हुआ है ग्लाइकोलाइसिस कन्वर्ट्स, जो ग्लाइकोलाइसिस होती है वो आपकी कन्वर्ट होती है। अब यहाँ पर ऐसे लिखा है डायरेक्टली कि ग्लाइकोलाइसिस कन्वर्ट, तो हमेशा याद रखिएगा जब भी ऐसे क्वेश्चंस आते हैं तो वो स्टार्टिंग से लास्ट का पूछ रहे हैं। यहाँ पर ऑप्शन में आपको ये नहीं दिया कि फर्स्ट स्टेप बताइए, सेकंड स्टेप बताइए, यहाँ पर लिखा है ग्लूकोज यानी कि ग्लाइकोलाइसिस कन्वर्ट्स, तो ग्लूकोज कन्वर्ट होता है किसमें, पायरुवेट में, ये पूछा है। अब क्वेश्चंस में है ना, देखिए एरोबिक भी कंडीशन हो सकती है, एनारोबिक भी हो सकती है, ह्यूमन भी हो सकता है, प्लांट भी हो सकता है, एनिमल भी होता है, तो वो डिपेंड करता है। अभी यहाँ पर सिंपल सा है, ग्लूकोज कन्वर्ट होता है किसमें, पायरुवेट में, ग्लूकोज इनटू पायरुवेट। जी हाँ, ग्लूकोज आपका कन्वर्ट होता है किसमें, पायरुवेट में, ये ऑप्शन सही है। सेकंड है ग्लूकोज इनटू फॉस्फोइनोल पायरुवेट, जी नहीं, ये ऑप्शन गलत हो जाएगा। क्यों? क्योंकि जो फॉस्फोइनोल पायरुवेट है ना, यहां पर क्या हो रहा है, ये सेकंड स्टेप है आपका, लास्ट सेकंड स्टेप है किसका, ग्लूकोज का, यानी कि ग्लाइकोलाइसिस का, ये गलत हो जाएगा ऑप्शन। The correct answer यहां पर क्या हो जाएगा, ग्लूकोज इनटू पायरुवेट। वही हम बात करें फ्रक्टोज इनटू पायरुवेट की, तो फ्रक्टोज इनटू पायरुवेट नहीं होता है, ग्लूकोज इनटू पायरुवेट होता है। स्टार्टिंग से एंड की बात हो रही है। फ्रक्टोज इनटू फॉस्फोइनोल पायरुवेट ये भी गलत हो जाएगा। तो the correct answer यहां पर क्या होगा, A is the correct answer. तो glycolysis is a metabolic pathway that convert glucose into pyruvate. Glycolysis क्या है, एक मेटाबॉलिक पाथवे होता है जिसमें ग्लूकोज आपका कन्वर्ट होता है पायरुवेट में। सिंपल सा याद रखना है, ग्लूकोज क्या होता है, सिक्स कार्बन का एक शुगर होती है, मोनोसैकेराइड होती है, जिसमें हेक्सोज शुगर के नाम से जानते हैं। ये क्या करता है, ये जब कन्वर्ट होता है तो बस याद रखना दो तीन तीन कार्बन की चेन में कन्वर्ट हो जाता है, यानी कि दो पायरुविक एसिड के क्या बनाता है, मॉलिक्यूल बनाता है, सिंपल सा। Next question, the deficiency of which of the following enzyme leads to galactosemia. यानी कि यहां पर क्वेश्चन में पूछा है कि आपके किस एंजाइम की वजह से क्या होता है, गैलेक्टोसीमिया देखने को मिलता है। तो चलिए ऑप्शन देखते हैं। फर्स्ट दिया है आपका गैलेक्टोकाइनेज, सेकंड है पाइरुवेट काइनेज, थर्ड है आपका पी एफ के वन और सेकंड है आपका पी एफ के टू। तो यहां पर बात हो रही है किसकी, गैलेक्टोसीमिया की। गैलेक्टोसीमिया यानी कि गैलेक्टो टर्म की बात हो रही है, गैलेक्टोज की बात हो रही है। सबसे पहले तो ये समझिएगा, अगर कोई आपसे पूछे गैलेक्टोसीमिया किससे रिलेटेड प्रॉब्लम है तो याद रखिएगा ये है आपका गैलेक्टोज से रिलेटेड, जो कि किसमें आता है, मोनोसेकेराइड में आता है, हेक्सोज शुगर होती है, एल्डिहाइड ग्रुप प्रेजेंट होता है। इतना इंपॉर्टेंट था। उसके बाद अब बात हो रही है गैलेक्टोकाइनेज, काइनेज एज क्या है, एंजाइम है, किसमें, गैलेक्टोज में। तो the correct answer यहां पर क्या होगा, A is the correct answer. तो गैलेक्टोकाइनेज एंजाइम की वजह से क्या होता है, जनरली गैलेक्टोसीमिया देखने को मिलता है। इन गैलेक्टोकाइनेज एंजाइम यानी कि जब भी गैलेक्टोकाइनेज एंजाइम की क्या होती है, डेफिशिएंसी होती है, तो गैलेक्टोसीमिया देखने को मिलता है। High galactose concentration are found in blood and urine, यानी कि उस कंडीशन में क्या होता है, जो गैलेक्टोज होता है उसका हाई कंसंट्रेशन देखने को मिलता है। तो ये थे डियर स्टूडेंट कुछ इंपॉर्टेंट एमसीक्यूज ग्लाइकोलाइसिस से रिलेटेड। I hope आपको कॉन्सेप्ट अच्छा लगा होगा, सारी चीज़ें समझ में आई होंगी। वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक ज़रूर करिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा इस तरीके की वीडियो देखने के लिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ। Thank you so much.